एक दिन एक छोटी बिल्ली ने अपने घर के बाहर एक किताब देखी। बिल्ली ने सोचा,
ये किताब किसकी है?
वो किताब के पास गई और उसे सूंघा। बिल्ली ने फैसला किया कि वो किताब को अपने घर ले जाएगी। बिल्ली ने किताब को अपने मुंह में दबाकर अपने घर की तरफ चल दी। घर पहुंचकर बिल्ली ने किताब को एक कुर्सी पर रख दिया और सोचा कि वो भी किताब पढ़ना सीख सकती है। बिल्ली ने किताब के सफ़ात पलटने शुरू कर दिए, लेकिन उसे समझ नहीं आया कि किताब में क्या लिखा है। बिल्ली के मालिक ने यह देखा और बिल्ली से बोला।
तुम क्या कर रही हो?
बिल्ली ने जवाब दिया।
मैं पढ़ना सीखना चाहती हूँ।
मालिक ने हंसकर कहा।
लेकिन पहले तुम्हें खाना खा लेना चाहिए।
बिल्ली ने खाना खाया और अपने मालिक के साथ किताब पढ़ने बैठ गई। मालिक ने बिल्ली को किताब में मौजूद तस्वीरें दिखाईं और कहानी सुनाई। बिल्ली बहुत खुश हुई और उसने सोचा कि किताबें वाकई दिलचस्प होती हैं। इस दिन के बाद बिल्ली हमेशा अपने मालिक के साथ किताब पढ़ती और कहानियाँ सुनती। बिल्ली ने सीखा कि पढ़ना कितना अहम है। वो हमेशा अपने घर में किताबें रखने लगी और इस तरह बिल्ली और इसके मालिक के बीच एक खूबसूरत दोस्ती की शुरुआत हुई, जिसमें किताबें और कहानियाँ एक अहम किरदार अदा करती थीं।